नसों में दर्द की समस्या से, नसों में दर्द के कारण उठने बैठने में होने वाली समस्या से, हाथों पैरों में होने वाले सुन्नपन, दर्द और झंझनाहट से तुरंत छुटकारा दिला देगा आज का ये नुस्खा। दोस्तों, ये नुस्खा सिर्फ मैं एक व्यक्ति के लिए बना रही हूँ, तो इसके लिए आपको लेना है एक बर्तन। इसमें आपको दो कप पानी डालना है, जिसमें आप चाय पीते हैं बस वो दो कप भरकर पानी डाल दीजिए। गैस की फ्लेम फुल रखते हुए पानी में एक उबाल आने दें, उसके बाद फ्लेम को लो कर दें और इसमें आपको डालना है अजवाइन। दोस्तों, पहला जो इंग्रेडिएंट है वो मैं डालूंगी अजवाइन। बहुत आसानी से सभी के घर में उपलब्ध होता है। अजवाइन हमारे मोटापे को दूर करता है, साथ ही साथ जिनकी नसों में कमजोरी है उनको भी ये बहुत आराम दिलाता है। हमारे खून को साफ करता है, जिनको भी कोलेस्ट्रॉल की समस्या है उसको भी कम करता है, पाचन क्रिया को अच्छा रखता है जिससे हमें और भी दूसरी बीमारियां नहीं लगती हैं, हमारी इम्यूनिटी को मजबूत करता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता होती है इसमें। साथ साथ जिनको गठिया का दर्द है, अर्थराइटिस का दर्द है, ज्वाइंट पेन है, बहुत ज्यादा हाथ पैर में दर्द रहता है, हड्डियों में दर्द रहता है, वो भी ठीक हो जाता है इससे। दोस्तों, मैंने यहाँ पे सिर्फ आधा चम्मच अजवाइन लिया है। अजवाइन लेने से पहले उसे अच्छी तरह से रगड़ कर हाथ से साफ कर लीजिए ताकि इसमें जो भी मिट्टी है वो निकल जाएगी। तो अभी हम डालेंगे इसमें दूसरी सामग्री। तो दूसरी सामग्री में मैं यहाँ पे डालूंगी अर्जुन की छाल। दोस्तों, अर्जुन की छाल बहुत आसानी से उपलब्ध हो जाती है, आप इसे आयुर्वेदिक शॉप से ले सकते हैं। ये हमारी नसों में जो ब्लॉकेज है इनको ठीक करती है, ये हमारे खून को साफ करती है। आप देख रहे हैं ये कैसी दिखती है, ये हमारी ब्लॉक नसों को खोलती है। जिनको वेरिकोज वेन्स की समस्या है उसको भी ये ठीक करती है। ये हमारे शरीर के दर्द को दूर करती है। ब्लड प्रेशर वाले लोग भी इसे ले सकते हैं, शुगर वाले पेशेंट भी इसे ले सकते हैं। ब्लड प्रेशर में ये बहुत ज्यादा काम करती है। जिनको भी किडनी रोग की समस्या है उनके लिए भी बहुत अच्छी है। हमारे लीवर के लिए भी बहुत अच्छी है। पेट में गैस, एसिडिटी नहीं बनने देती है। पाचन क्रिया को भी ये दुरुस्त रखती है। डायबिटिक लोग भी इसको लें तो उनको भी बहुत फर्क दिखेगा। दोस्तों, अब जो सबसे जरूरी चीज मैं इसमें डालूंगी वो है सहजन की पत्तियों का पेस्ट। इस तरह एक मुट्ठी पत्तियां लेकर थोड़े से पानी के साथ पीसकर मिक्सर ग्राइंडर में इसका पेस्ट बना लीजिए। सहजन की पत्तियां बहुत आसानी से मिल जाती हैं। इसकी फलियों की सब्जी और अचार बनाकर खूब खाया जाता है, जिसे हम ड्रम स्टिक भी बोलते हैं। ये हमारे शरीर के लिए बहुत ही लाभकारी होती है। तो देखिए, सिर्फ जितना मैंने लिया है ये सहजन की पत्तियों का पेस्ट इतना ही लें, सिर्फ आधा चम्मच ही इसे लें, ज्यादा नहीं लें। इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण पाए जाते हैं, एंटी बैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं और आयरन भी भरपूर मात्रा में होता है। इसमें बहुत सारे पोषक तत्व होते हैं जो हमारे शरीर के लिए चाहिए।
इसमें काफ़ी सारी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं और ये अलग अलग बीमारियों को दूर करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। ये हमारे शरीर में ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाती है, जिससे हमारे शरीर में जो नसें ब्लॉक हो जाती हैं, वो सारा कुछ इससे साफ हो जाता है, क्लीन हो जाता है। और ये जो सहजन की पत्तियां हैं, ये हमारे जोड़ों के दर्द के लिए भी बहुत अच्छा काम करती हैं, उनको भी ठीक करती हैं। सर्दी, खांसी, जुकाम सभी के लिए बहुत अच्छी हैं। इसके इतने सारे फायदे हैं कि एक वीडियो में वो सारे फायदे बताना मुश्किल है। डायबिटिक लोग भी इसे ले सकते हैं, उनको भी ये बहुत फायदा करेगा। दोस्तों, इसमें अब हम डालेंगे सिर्फ एक चुटकी हल्दी का पाउडर। सिर्फ एक व्यक्ति के लिए मैं बना रही हूँ, ये ध्यान रखिएगा। हल्दी पाउडर डालकर इसे मिला दीजिए। हल्दी के पाउडर का फायदा सभी जानते हैं। बॉडी में कहीं भी सूजन हो या फिर आपको दर्द हो, सभी के लिए बहुत अच्छा होता है। ये सारी औषधि एक साथ मिलाकर बनाएं तो ही अच्छे से काम करेगी, इसलिए वीडियो को ध्यान से देखिए। कोई चीज अगर आप बिना डिटेल देखे प्रयोग कर लेंगे तो वो ठीक ढंग से काम नहीं करेगी। किस तरीके से लेना है वो भी बहुत जरूरी है। सिर्फ आप क्या डाला गया है वो देखकर ना बनाएं, सिर्फ इससे काढ़ा काम नहीं करेगा। तो देखिए, अभी मैंने यहाँ पर डालना है सेंधा नमक। सेंधा नमक जो है हमारी नसों के दर्द के लिए, जोड़ों के दर्द के लिए रामबाण माना जाता है, तो इसे आप जरूर से डालें। सिर्फ एक चुटकी डालना है, बहुत फायदे का बनेगा ये काढ़ा। तो देखिए, इसे इस तरह के ढक्कन से ढक देना है। देखिए, यहाँ पर एक छेद बना हुआ है, यहाँ से जो भाप निकलेगी ये बहुत जरूरी है। अगर ऐसा ढक्कन नहीं है आपके पास तो एक प्लेट से ढक दें और प्लेट को साइड से थोड़ा खुला रखें ताकि इसमें से थोड़ी सी भाप निकलती रहे। दोस्तों, मीडियम फ्लेम पर इसे पकाइएगा और इसे कम से कम आपको 6-7 मिनट तक पकाना है। मैं 7 मिनट के लिए इसे मीडियम फ्लेम पे पकाऊंगी। तो कैसे पता चलेगा कि ये तैयार है? जैसे मैंने 2 कप पानी लिया था तो वो 2 कप पानी आधा हो जाना चाहिए, मतलब कि 1 कप रह जाना चाहिए, तब ये काढ़ा बहुत अच्छा काम करेगा। तो 6 मिनट से ज्यादा हो गए हैं तो अभी चलते हैं, गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे थोड़ी देर के लिए ढक्कन हटाकर ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। पूरा ठंडा नहीं करना है, गुनगुना करना है, यानी हल्का गर्म करना है। और अब जब ये थोड़ा हल्का गर्म रहे तो इसे छान कर एक कप में निकाल लीजिए और छानने के बाद जो बच जाता है उसे फेंकना नहीं है। इससे आप दोबारा भी काढ़ा बना सकते हैं। एक दिन में 2 बार इसकी मदद से आप काढ़ा बना सकते हैं। अब आपको ये लेना कैसे है और कब लेना है, तो आपको ये सुबह में लेना है, नाश्ता करने के 15 मिनट बाद। चाय की तरह आप सिप सिप करके इसे पिएं, बैठकर पिएं और एक बार फिर से आपको शाम में लेना है। शाम में जब आप चाय लेते हैं उस टाइम पे आप इसे ले लें, एक दिन में 2 बार लें। दोस्तों, बहुत काम करेगा। इसे कोई भी ले सकता है, चाहे वो बड़े हों छोटे हों, कोई भी हो इसे ले सकता है।
जिनको भी नस में ब्लॉकेज की प्रॉब्लम है या फिर वेरिकोज वीन्स की समस्या है या फिर हड्डियों में दर्द रहता है या उनके घुटनों की ग्रीस खत्म हो रही है, सभी में जबरदस्त काम करेगा। एक बात और बता दूं जो जानना बहुत ही जरूरी है कि अगर आप गर्भवती महिला हैं या फिर आप अगर अपने बच्चे को दूध पिला रही हैं तो आप इसे ना लें, बाकी कोई भी इसे ले सकता है। तो इस वीडियो में बताए गए तरीके से इसे बनाइए, इसको यूज कीजिए और एकदम फिट रहिए। अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी।